Welcome everyone दोस्तों इस वीडियो में बात करने वाले हैं कि कैसे आप अपने YouTube वीडियो को या किसी भी YouTube वीडियो को अपनी वेबसाइट में WordPress वेबसाइट से लिंक कर सकते हैं तो देखिए हम यहाँ पर एक्जामपल लेके चल रहे हैं इस वीडियो का माली जिये हमारी वीडियो है जिसे हमें लिंक करना है अपनी WordPress वेबसाइट के साथ इस चीज़ को कैसे करते हैं with the help of Elementor यह हम बात करते हैं इसके लिए सबसे पहले आजाईए पेजिस में और पेजिस में उस पेज पर जाईए जहाँ पर आपको इस वीडियो को अड़ करना है तो माली जिये कि हमें contact वाले पेज पर इसे अड़ करना है तो यहाँ पर क्लिक क दोस्तों Elementor कैसे इंस्टॉल करते हैं फ्लगिन कैसे इंस्टॉल करते हैं यह सारी मैंने सेपरेट वीडियो में बताया हुआ है अगर वीडियो नहीं देखी है तो आई बटन पर जाकर आप देख सकते हैं तो माली जिये कि यहाँ पर आप मुझे अपनी वीडियो डालनी है Contact Us में माल लेते हैं कि हमें यहाँ पर इसके नीचे हमारी एक वीडियो डालनी है इसके लिए हमें करना क्या होगा सबसे पहले एक Add section करना होगा Add section में हम यह वाला चूस कर लेते हैं और यहाँ पर वीडियो आड करनी के लिए जो वीडियो का आइकन आपको Element दिख रहा है इ क्या वह YouTube का Link है क्या वह Vimeo का Link है डेली मोशन का Link है या फिर आपकी खुद की website है हमारे इस एक्जामपल में YouTube का Link ले रहे हैं तो आप YouTube मैंने select कर दिया उसके बाद इस वीडियो पर आए वीडियो पर आने के बाद Share के बटन पर क्लिक कीजिए और यह जो लिंक आपको मिलत पेस्ट कर दीजिए जैसे आप पेस्ट करेंगे तो आप यहां देखेंगे कि उस वीडियो का thumbnail आपको यहां दिखने लग गया है और यहां पर नीचे जाकर इसको आप अपडेट कर दीजिए अब मैं इस वीडियो को देखने के लिए कि यह एड हुई है या नहीं हम आते ह जब आपके इस पेज पर आकर इस वीडियो को प्ले करेगा तो यह वीडियो प्ले हो जाएगी और उस वीडियो को प्ले होने के बाद वो वीडियो को देख सकता है अगर वीडियो अच्छी लगी है तो वीडियो को लाइक ज़रूर करना चैनल पर नहीं हो तो सब्स्राइ कर देना क्योंकि ऐसे ही wordpress related videos हम लेके आते रहते हैं और अभी हमारी e-commerce पर एक स्रीज चल रही है उसका भी description में मैंने link दिया हुआ है जिलते हैं अगली video में तब तक लिए thank you so much have a nice day take care